So hi everyone welcome back my YouTube channel. So friends finally JCECEB के लिए सेकेंड राउंड की काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है, जैसे कि कल से आप लोग का स्टार्ट हो गए हैं। तो फ्रेंड्स अभी मैं दिखाने वाला हूं कि कैसे आपको चॉइस फिलिंग करना है। सबसे पहले तो आपको जो भी आपको फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिला था उसका आपको लॉगिन आईडी होगा, उसके बाद आपको पासवर्ड डाल के सीधे लॉगिन कर लेना है। पैसा आपको चार सौ रुपया लगेंगे अगर आप जनरल ई डब्ल्यू सी बी सी के स्टूडेंट हैं, गर्ल्स हो तो अढ़ाई सौ रुपया लगेंगे। जैसे ही कर लेते हो उसके बाद लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह से आओगे तो नीचे में सबसे पहले तो सिलेक्ट ब्रांच यहाँ पर रहेगा, जो भी आप ब्रांच लेना चाहते हो इस तरह से आपको रहेगा, जो भी ब्रांच लेना चाहते हो। नीचे में है यहाँ पर आप देख सकते हो सिलेक्ट इंस्टीट्यूट डिस्ट्रिक्ट, यानी आप फिल्टर कर सकते हो यहाँ से कि कौन सा आप डिस्ट्रिक्ट में लेना चाहते हो उसके लिए। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा है सिलेक्ट इंस्टीट्यूट स्टेटस, ओके। तो यहाँ पर आपको कौन सा टाइप का लेना है, जैसे कि यहाँ पर है गवर्नमेंट है, पीपीपी है, प्राइवेट है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर गवर्नमेंट करता हूँ तो यहाँ पर सारा गवर्नमेंट का लिस्टेड आ जाएंगे, ओके। मैंने चॉइस फिलिंग किया हूँ एक स्टूडेंट का, जिसका देख सकते हो इसके रैंक के बेसिस पर सबसे पहले देखा कि आ, सिंदरी का जो भी आपका रैंक के बेसिस पर देख लेना। अभी इसका सीट मैट्रिक्स भी आ गया है तो देख लेना कि हमारा कितना रैंक है तो क्या सब मिल सकता है। तो देख सकते हो मैंने यहाँ पर देखा इसके रैंक पर तो झारखंड का धनबाद का सबसे पहले मैकेनिकल भरा, उसके बाद धनबाद का देख सकते हो माइनिंग भरा हूँ, ओके। उसके बाद यहाँ पर सिविल डाला हूँ, केमिकल डाला हूँ, प्रोडक्शन, कंप्यूटर साइंस। इस तरह से आप यहाँ से चॉइस फिलिंग कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मान लेते हैं कि मैकेनिकल डालना है तो मैकेनिकल के यहाँ पर सबसे पहले तो ब्रांच देख लेना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आ जाएगा। जैसे कि प्राइवेट के लिए आप करते हो तो प्राइवेट में देखो ये सब कॉलेज में है। तो यहाँ से आपको ऐड पर क्लिक कर करके आपको यहाँ पर आना है, ओके। ऐड पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको नंबरिंग बाय यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद सिंपली क्या करना है, सारा जब फॉर्म को फिलअप कर लेते हो यानी कि सारा चॉइस फिल कर लेते हो, उसके बाद सिंपल सिंपल चीज आपको यहाँ पर सबसे पहले मैं हटा देता हूँ, ओके। यहाँ पर गवर्नमेंट कर देता हूँ ताकि सारा चीज़ें। तो यहाँ पर देख सकते हो टोटल मैंने शॉर्ट लिस्टेड किया हो 26। इस तरह से आप चॉइस फिलिंग करो, जिस तरह का आपका रैंक है उस तरह से। नीचे में आने के बाद यहाँ सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन है यहाँ पर सिंपल, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर मिला लेना है कि सारा चीज़ें हमारा ठीक है कि नहीं, कौन सा नंबरिंग में, उसी तरह से आपको चॉइस फिलिंग में आपको मिलेगा। तो यहाँ पर मैंने सारा चीज़ें कर लिया हूँ, 26 मैं चॉइस डाला हूँ। उसके बाद सिंपली यहाँ पर है जैसे कि आपका सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन है, तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ।